आप लोगों की स्क्रीन पर क्वेश्चन दिख रहा होगा, निम्न में से कौन से स्थल अलग-अलग समय में मगध की राजधानी थी? तो देखिए मगध साम्राज्य के विषय में क्वेश्चन है, तो कौन से स्थल अलग-अलग समय में मगध की राजधानी थी ये आप लोगों को बताना है। तो छह नगरों का नाम दिया हुआ है, गिरिव्रज, राजगृह, उसके बाद दिया है पाटलिपुत्र, वैशाली, पांचवा कौशाम्बी और छठवां दिया है उज्जैनी। तो आपको बताना है कि इन छह नगरों में से अलग-अलग समय में कौन से नगर मगध की राजधानी थे। नीचे कूट दिया हुआ है तो कूट में आपको मिलान करना है। तो देखिए मगध साम्राज्य, वैसे अगर बात करें मगध के पहले राजवंश की, तो मगध में सबसे पहले हर्यक वंश के शासकों ने शासन किया था। हर्यक वंश के शासकों ने शासन किया सबसे पहले, जिसके संस्थापक थे बिंबिसार। तो देखिए बिंबिसार के समय में मगध की राजधानी थी गिरिव्रज। गिरिव्रज ये जो है बिंबिसार के समय, जो कि मगध का संस्थापक था, तो आ, क्या कहते हैं मतलब बिंबिसार के समय में गिरिव्रज मगध की राजधानी थी। बिंबिसार कौन था? तो मगध का संस्थापक था, मगध साम्राज्य का संस्थापक था बिंबिसार। तो इसने जो है गिरिव्रज को अपनी राजधानी बनाई थी। तो पहला जो नगर दिया है गिरिव्रज, वह मगध की राजधानी थी। इसके बाद बिंबिसार का उत्तराधिकारी हुआ अजातशत्रु। देखो जो हर्यक वंश है उसको क्या बोला जाता है? पितृहंता वंश बोला जाता है ना। अजातशत्रु ने अपने पिता बिंबिसार की हत्या करके सत्ता प्राप्त की थी। तो अजातशत्रु, बिंबिसार, ये लोग हर्यक वंश से संबंधित थे। लिख देते हैं वंश भी, कभी वंश भी पूछा जा सकता है कि किस वंश के शासक के समय में मगध की राजधानी कौन थी। तो बिंबिसार का उत्तराधिकारी हुआ अजातशत्रु, और अजातशत्रु ने अपनी राजधानी गिरिव्रज के स्थान पर बनाई राजगृह को। राजगृह, राजगृह को किसने राजधानी बनाई? अजातशत्रु। तो जो दूसरा नगर है राजगृह, वो भी मगध की राजधानी थी। अच्छा, ये जो राजगृह नगर है ना, इसकी स्थापना की थी बिंबिसार ने, ध्यान रखना। इसके बाद अजातशत्रु का पुत्र हुआ उदयन। उदयन उदाइन, ये किसका पुत्र था? अजातशत्रु का। कहते हैं अजातशत्रु की हत्या उसके पुत्र उदाइन ने कर दी थी। मतलब इनका जो परंपरा था ना कि अपने पिता की हत्या करके गद्दी प्राप्त करना, जैसे कि अजातशत्रु ने किया, ठीक वही चीज उदाइन ने भी अपने पिता के साथ किया, इसीलिए इस वंश को पितृहंता कहा जाता है। तो ये भी आपके हर्यक वंश से संबंधित है। तो ये तीन शासक हर्यक वंश से संबंधित है।
तो उदयन ने क्या किया, एक नए नगर की स्थापना की जिसको हम लोग पाटलिपुत्र के नाम से जानते हैं और वर्तमान समय में पटना के नाम से। तो पाटलिपुत्र नगर की स्थापना की उदयन ने और उसको अपने राज्य अर्थात मगध की राजधानी बनाई। किसको? पाटलिपुत्र को। तो गिरिव्रज, इसको बिंबिसार ने अपनी राजधानी बनाई, राजगृह को अजातशत्रु ने अपनी राजधानी बनाई, पाटलिपुत्र को उदयन ने अपनी राजधानी बनाई। इसके बाद देखिए हर्यक वंश का कुछ समय बाद पतन हो जाता है। इसके बाद आ जाता है, इधर चलते हैं हम लोग, वंश जो इधर लिख रहे हैं ना, आ जाता है इधर शिशुनाग वंश। शिशुनाग वंश, शिशुनाग वंश, शिशुनाग वंश का संस्थापक था शिशुनाग। अब शिशुनाग ने क्या किया, इसके समय तक ना, शिशुनाग के समय तक मगध के आसपास के काफी सारे क्षेत्रों को मगध के राजाओं ने जीत लिया था, जिसमें से वैशाली भी एक था, वैशाली को भी जीत लिया गया था। तो शिशुनाग ने क्या किया, वैशाली को अपनी राजधानी बनाई, अर्थात मगध की राजधानी शिशुनाग ने किसको बनाई, वैशाली को। ध्यान रखेंगे। देखो सबसे पहले गिरिव्रज, गिरिव्रज से राजगृह, राजगृह से राजधानी कहां गई, पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र से कहां गई, वैशाली। तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, चार नगर ये जो मगध की राजधानी थी। लेकिन जो कौशाम्बी दिया हुआ है, कौशाम्बी ये वत्स महाजनपद की राजधानी हुआ करती थी। कौशाम्बी किसकी राजधानी हुआ करती थी? वत्स महाजनपद की। यहां लिख देते हैं वत्स। ये कौशाम्बी आ, मतलब जो कौशाम्बी है वो वत्स की राजधानी हुआ करती थी। उसके बाद जो छठे नंबर में दिया है उज्जैनी। उज्जैनी तो भाई मगध से काफी दूर था, और उज्जैनी किसकी राजधानी हुआ करती थी? तो अवंती की राजधानी हुआ करती थी। किसकी? अवंती। सोलह महाजनपद हुआ करते थे ना उस समय, तो अवंती की राजधानी उज्जैनी और वत्स की राजधानी कौशाम्बी। तो जो पांचवें और छठवें नंबर के नगर है वो कभी भी मगध की राजधानी नहीं थी। तो चार नगर गिरिव्रज, राजगृह, पाटलिपुत्र और वैशाली, ये जो है मगध की राजधानी अलग अलग समय में रह चुकी है। किस शासक ने किस नगर को राजधानी बनाई ये भी पूछा जाता है। तो गिरिव्रज को बिंबिसार ने अपनी राजधानी बनाई, राजगृह को अजातशत्रु ने, पाटलिपुत्र को उदयन ने, वैशाली को शिशुनाग ने अपनी राजधानी बनाई। अच्छा, अब एक और प्रश्न उठता है कि हम लोग देखते हैं मगध साम्राज्य के विषय में जब हम पढ़ते हैं तो जो पाटलिपुत्र वो राजनीति का केंद्र होता है ना। नंद वंश के शासकों ने भी पाटलिपुत्र से शासन किया, मौर्यों ने भी पाटलिपुत्र से शासन किया, जबकि हम यहां देख रहे हैं कि जो शिशुनाग है, शिशुनाग वंश का संस्थापक जिसने हर्यक वंश का अंत किया था, उसने राजधानी पाटलिपुत्र से वैशाली स्थानांतरित कर दिया। तो फिर दोबारा कब पाटलिपुत्र मगध की राजधानी बनी? तो देखिए फिर से जो पाटलिपुत्र है, ये जो शिशुनाग है ना, इसका उत्तराधिकारी होता है कालाशोक, कालाशोक। तो ये भी शिशुनाग वंश का था, कालाशोक भी शिशुनाग वंश का था। तो जब कालाशोक मगध का राजा बनता है तो वो क्या करता है, राजधानी वैशाली के स्थान पर पुनः पाटलिपुत्र स्थानांतरित कर देता है। मतलब उसको वैशाली में मजा नहीं आता है, पाटलिपुत्र में उसको ज्यादा मजा आया होगा। तो कालाशोक जो है फिर से राजधानी को वैशाली से पाटलिपुत्र लेकर के आता है और इसके बाद मगध की राजधानी स्थायी रूप से पाटलिपुत्र ही होती है। कालाशोक के जो भी उत्तराधिकारी होते हैं, उसके बाद नंद आते हैं, फिर मौर्य आते हैं, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक उसके उत्तराधिकारी। उसके बाद जब शुंग शासक आते हैं, पुष्यमित्र शुंग, वसुमित्र, अग्निमित्र, ये सब। उसके बाद कण्व वंश के शासक, यहां तक कि जो गुप्त शासक थे उन्होंने भी प्रारंभिक कुछ वर्षों में पाटलिपुत्र से ही शासन किया था। तो आगे चलकर के पाटलिपुत्र ही भारत की राजनैतिक राजनीति का केंद्र होता है। तो एक तरह से अगर हम देखें तो कालाशोक के समय में पाटलिपुत्र मगध साम्राज्य की स्थायी राजधानी बनी। अगर कभी प्रश्न पूछा जाए कि पाटलिपुत्र किस शासक के समय में मगध की स्थायी राजधानी बनी, तो कालाशोक के समय में। और पाटलिपुत्र को पहली बार किसने राजधानी बनाई थी, तो उदयन ने। इसी ने जो है पाटलिपुत्र नगर की स्थापना की थी। तो ये आप लोग चीजें ध्यान में रखिएगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आप लोग कूट में मिलान कर लीजिएगा। एक दो तीन चार आपका आंसर होगा ना।